हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू क्रेजी जी के ट्रिक तो आईए डेली करन्ट अफेर्स की इस सीरीज को आगे बलाते हैं और आज के इस वीडियो में हम 12 जुन 2023 के सभी इंपोर्टन करन्ट अफेर्स को एक एक करके यहां पर डिसकस कर लेते हैं वीडियो में एंड तक बने रहेगा इंपोर्टन होने वाला है अगर आपको इस टॉपिक की पीडियेफ को डाउनलोड करना है तो आप सभी जानते हैं कि क्रेजी जी के ट्रिक के एप्लिकेशन पर या फिर क्रेजी जी के ट्रिक के टेलीग्राम चैनल पर इसकी पीडियेफ आपको इजीली एवेलेबल हो जाती है विताउट कॉस्ट एवेलेबल हो जाती है आईए आज के करेंट अफेर का सबसे पहला कुशन देख लेते हैं आई SSF जूनियर वल्ड कप 2023 में पदक तालिका में भारत का इस्तान कोन सा रहा है तो देखिए पहले तो इस वल्ड कप क में पहले इस्तान पर रहा है तो पहले तो अंसर ले लेते हैं अंसर ए हो जाएगा आई SSF जूनियर वल्ड कप 2023 में पदक तालिका में भारत पहले इस्तान पर है अब देखिए यहाँ पर मैं आपको मेडल टेली दे दी है एक बार देख लीजिए टॉप थिरी देशों को आप यहाँ पर याद रखिएगा आई SSF जूनियर वल्ड कप 2023 में पहले इस्तान पर इंडिया है टोटल 15 मेडल में से 6 गोल्ड 6 सिल्वर और 3 ब्रॉंज मेडल इंडियन्स प्लेयर ने जीते हैं सेकेंड इस्तान पर कोरिया रहा है टोटल 12 मेडल इसने अपने नाम किये है यहाँ पर मैंने आपको 5 देश मेंशन किये हैं लेकिन आप 3 याद रखिए आपका काम हो जाएगा अब देखिए जैसा कि मैंने आपको बताया कि पदक तालिका में 12 मेडल जीतकर कोरिया दूसरे स्तान पर रहा है और 9 मेडल जीतकर USA इस कॉमपेटिशन में तीसरे स्तान प किये हैं देखिए सैयम ने 10 मिटर एयर पिस्चल की विमेंस केटिगरी में गोल्ड मेडल अपने नाम किया है धनुश श्रीकंठ ने 10 मिटर एयर राइफल की केटिगरी में मेंस प्रत्योगिता में गोल्ड मेडल अपने नाम किया है अम अनपरित सिंग ने 25 मिटर पिस्चल में गोल्ड मेडल जीता है गोतमी भनोट और अभिनाव शौ ने मिक्स टीम में देखिए 10 मिटर एयर राइफल में सयुक्त रुप से गोल्ड मेडल अपने नाम किया है अब देखिए टीम इवेंट की बात करें तो 10 मिटर एयर राइफल में महिलाओ की श्रेणी में गोतमी भ इगना शादूला, पायल खत्री और सिम्रन पिरित कौर बरार ने सयुक्त रुप से गोल्ड मेडल अपने नाम किया है। तो इस तरह से टोटल देखिये 6 गोल्ड मेडल भारत ने इस जूनियर शुटिंग वर्ड कप 2023 में अपने नाम किये हैं। तो मेडल टेली में इस प्रतियोगिता में इंडिया पहले इस्तान पर रहा है। सेकेंड कोश्चन देखिये, हाली में चर्चा में रहा जल जीवन मिशन की शुरुवात कब की गई थी। इंपोर्टन कोश्चन है, सेंटरल की सारी स्कीम याद रखियेगा, एक्जाम में पूछी जाती है, जल जीवन मिशन की अगर हम बात करें, तो इसकी शुरुवात देखिये 15 अगस्त 2019 को की गई थी। अब बात आती है कि ये सुरुख्यों में क्यों हैं, तो देखिये ये डवल्यू एचो के कारण सुरुख्यों में हैं फ्रेंट्स, डवल्यू एचो का कहना है कि अगर इस मिशन को भारत में सही डंग से लागु किया जाता है, तो भारत में 4 लाग लोगों को डाइरिया से ह उने वाली मोतों से बचाये जा सकेगा इसलिए हाली में जल जीवन मिशन सुरुख्यों में रहा है अभी जैसा कि मैंने आपको बताया 15 अगस्त 2019 को इसकी शुरुवात की गई थी इस योजना को देश्य देखिए 2024 तक सभी रज्य के ग्रामिन शित्रों में पानी की सुविधा उपलब्द करवाना है जल जीवन मिशन के तहट देश में सबसे पहले हर घर नल से जल पहुचाने वाला जीला मद्धि प्रदेश का बुर्हानपूर जीला बन गया है अब ये तो बात हो गई देखिए जल जीवन मिशन की अगर हम सेंट्रल की अधर इसकिम्स की बात करें तो यहां पर जो इंपोर्टेंट है उनके बारे में मैं आपको बता देता हूँ देखिए जन्धन योजना इसकी शुरुआत केंदर सरकार के द्वारा 28 अगस्त 2014 को की गई थी इसके अलावा इसकिल इंडिया मिशन 28 अगस्त 2014 को शुरू किया गया था बेटी बचाओ बेटी पड़ाओ 22 जन्वरी 2015 को शुरू की गई थी और डिजिटल इंडिया मिशन 2 जुलाई 2015 को शुरू किया गया था तो जल जीवन मिशन के अलावा सेंटरल की ये चार स्किम भी याद रखिएगा अकसर हमें ये एक्जाम में देखने को मिली है आ गया जाईए फ्रेंच ओपन 2023 में विमेंस सिंगल केटेगरी का खिताब किसने जीता है इंपॉर्टन कोश्चन है नोट कीजिएगा देखिए फ्रेंच ओपन 2023 जो की टेनिस की एक प्रत्योगिता है फ्रेंट्स हाली में इसका एजन फ्रांस में किया गया जिसमें देखिए विमेंस सिंगल केटेगरी का जो खिताब है ये इगा स्वितेक ने अपने नाम किया है इगा स्वितेक की बात करें तो ये पोलेंड की खिलाडी है इन्होंने फाइनल में चेक गड़राज जी की खिलाडी करोलीना मुचोवा को हराया है और करोलीना को हरा कर पोलेंड की इगा स्वि में मेंस सिंगल का जो खिताब है यह सर्बिया के नुवाग जोकोविज ने जिता है जिन्नोंने फाइनल में नार्वे के केस पर रूड को हराया है तो यहाँ पर देखिए मैंने आपको विमन सिंगल और मेंस सिंगल दोनों केटिगरी बता दी है अब अगर हम फ्रेंच ओपन प्रतियोगिता में साल में दूसरा आईजित किया जाने वाला ग्रेंड सिलेम है इस टूर्णामेंट का आईजन कले कोट पर किया जाता है इसके पहले देखिए सबसे पहला ग्रेंड सिलेम साल की शुरुवात में जो आईजित किया जाता है वो ऑस्टेलियन ओपन है दोज जो हाली में आईजित किया गया सेकेंड ग्रेंड स्लेम ये है फ्रेंच ओपन 2023 जिसकी जानकरी अभी मैंने आपको दी है विश्व बाल श्रम निशेद दिवस कब मनाय जाता है तो देखिए पूरे वल्ड में विश्व बाल श्रम 12 जुन को मनाय जाता है 2023 में देखिए इसकी थीम की बात करें तो Social Justice for All and Child Labor ये 2023 में विश्व बाल श्रम निशेद दिवस की थीम है अब देखिए इतिहास की बात करें तो अन्तरास्टे श्रम संगठन ने पहली बार बाल श्रम को रोकने का मुद्दा उठाये था उसके बाद देखिए साल 2022 में सर्व सम्मती से इंटरनेशनली एक कानून परित किया गया जिसमें 14 वर्ष तक के बच्चों को मजदूरी करवाना अपराद माना गया था इंडिया की बात करें इंडिया के point of view से देखें तो 1986 में भारत में बाल श्रम निशेद अधिनियम लाए गया था इंडियन कॉंस्ट्यूशन के article 24 में भी देखिए बालकों से काम करवाने पर या मजदूरी करवाने पर पूनता प्रतिबंद लगाया गया है और इसे उनका fundamental right डिक्लियर किया गया है विशो बाल श्रम निशेद दिवस की यहां पर बात की गई है तो यह हर साल 12 जून को मनाय जाता है 75 इंटरनेशनल अभी लेखागार दिवस के अउसर पर हमारी भाषा हमारी विरासत प्रदशनी का अईजन कहां पर किया गया तो सिंपल एसे जो आईजन होते हैं फ्रेंड्स वो भारत में नई दिल्ली में किया जाते हैं तो रास्ट अभी लेखागार के 35 अंतरास्ट अभी लेखागार दिवस के अउसर पर हमारी भाषा हमारी विरासत इस प्रदेशनी का एजन हाली में नई दिल्ली में किया गया है। अब इस प्रदेशनी का मुक्युत देश्य देखिए युवा पीडियो को पांडू लिपियों से परिचित करवाना है। पांडू लिपी या फिर किसी भी प्रकार के अभिलेक की प्रदेशनी यहां पर लगाई गई है। अब देखिए रास्ट अभी लेखागार की बात करें। अगर हम इसकी बात करें कि यह क्या है तो देखिए रास्ट अभी लेखागार की स्तापना 11 मार्च 1800 इंक्यानू को कलकत्ता में इंपिरियल रिकॉर्ड विभाग के रूप में की गई थी। 1911 में जब राजधानी को कलकत्ता से दिल्ली स्तांतरित किया गया तो दिल्ली में रास्ट अभी लेखागार की इमारत का निर्मान 1926 में किया गया। इस इमारत का डिजाइन उस वक्त एडविन लूटियस के द्वारा बनाए गया था। इस अभी लेखागार में देखिए अभिलेखों का विशाल संग्रा है रास्केपती दुआरा सिक्रत विधयक दुरलब प्राचीन एतिहासिक पांडूलिपी नीजी कागजात जो सरकार के राजपत्र होते हैं जनगर्णा के जो अभिलेख होते हैं या फिर संसद विधान मंडल में जो बहस होती है उन सभी के प्रमाण हमें इस अभिलेखागार में देखने को मिलते हैं हाली में चर्चा में रहा सागर समरद्दी का संबंद किस मंत्राले से है तो देखे सागर समरद्दी जब आप नाम पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि ये पत्तन, पोत परिवहन और जलमार्ग मंत्राले की एक परियोजना है अंसर ए हो जाएगा हाली में भारत के जलमार्ग मंत्री सर्बानंद सोनेवाल ने सागर समरद्दी ओनलाइन ड्रेजिंग निगरानी प्रणाली की शुरुआत की है अब एक्चल में ये जो मॉनिटरिंग प्रणाली है ये है क्या तो देखे फ्रेंड्स सागर समरद्दी एक ओनलाइन ड्रेजिंग मॉनिटरिंग सिस्टम है जिसका उद्दिश्य भारत के पत्तन, पोत परिवहन और जलमार्ग मंत्राले के वेस्टेट्टू वेल्थ अभियान को गती प्रदान करना है देखे इस मॉनिटरिंग सिस्टम का प्रयोक पहले से ही कोचिंग पोर्ट और मुंबई पोर्ट के द्वारा किया जा रहा है न्यू मैंगलोर पोर्ट और दिन दयाल पोर्ट पर अभी ये परिक्षन की स्तिती में है, परिक्षन के इस्तर पर है, बहुत जल्दी इस सिस्टम को यहाँ पर भी लागू किया जाने वाला है अब एक्ष्वल में ये ड्रेजिंग मॉनिटरिंग सिस्टम है क्या या फिर ड्रेजिंग होता क्या है तो देखिए फ्रेंट्स, नदी, नहर या फिर समुद्र में जो जमा की चड़ है, उसको विशेश मशीनों के माध्यम से साफ किया जाता है, इसी प्रक्लिया को ड्रेजिंग प्रक्लिया कहा जाता है समुद्र तटो पर जहां जो के सुगम परिवान के लिए लगातार ड्रेजिंग की जरुरत पड़ती है, समुद्र को निचले इस तरों से साफ करने की जरुरत पड़ती है तो इसी के लिए हाली में ड्रेजिंग मॉनिटरिंग सिस्टम को लॉंच किया गया है State of India Environment 2023 रिपोर्ट के नुसार परियावरन मामले में प्रथम इस्तान पर कौन सा राज्ज रहा है तो देखे पहले तो ये जान लेते हैं कि इस रिपोर्ट को जारी किसके दौरा किया जाता है तो ये एक नीजी संस्ता मतलब केरलापकरी संगठन जिसका नाम है Center for Science and Environment इस संस्ता के दौरा State of India's Environment 2023 को जारी किया जाता है हाली में ये रिपोर्ट जारी की गई जिसमें देखिए Environmental Performance की All Over केटेगरी में तेलंगाना राज्ज को बेस्ट राज्ज माना गया है अंसर ए हो जाता है State of India Environment 2023 रिपोर्ट के अनुसार अच्छे इन्वोर्वर्मेंट के मामले में देश में तेलंगाना प्रथम इस्तान पर है देखिए ये जो रिपोर्ट है इसमें परियावरन के सभी पहलूओ को शामिल किया जाता है जैसे जलवायू केसी है मोसम के साहे क्रशी कितने उन्नत है और सिस्ट प्रबंदन कितना अच्छा किया जा रहा है इन सभी पहलूओ को इस रिपोर्ट में सम्मिलित किया जाता है नॉर्मली चार मापदंडों के अधार पर भारती राज्यों को इस रिपोर्ट में रेंक दी जाती है जैसे देखिए इन्वोर्मेंट, एग्रिकल्चर, पब्लिक हेल्थ और इन्फोस्ट्रक्चर अब देखिए औल ओवर केटिगरी में इस रिपोर्ट में तेलंगाना प्रथम इस्तान पर है इसके बाद गुजराद, गोवा और महारास्ट का इस्तान आता है लगातार दूसरे नमबर पर गुजराद, तीसरे पर गोवा और चोथे पर महारास्ट है जबकि देखिए राजस्तान, नागालेंड और बिहार सबसे निचले पाइदान पर इस इन्वावमेंटल रिपोर्ट में रखे गए हैं अगर हम ओल ओवर केटिगरी से हट कर देखें तो एगरी गल्चर के शेत्र में मद्धि प्रदेश पहले इस्तान पर है और आंधर प्रदेश, 36 गड़ और उत्तर प्रदेश दूसरे, तीसरे और चोथे इस्तान पर हैं लेकिन यहाँ पर हमको ओवरॉल केटिगरी की ज़ुरत पड़ेगी तो ओवरॉल इन्वावमेंटल पॉफोर्मेंस के मामले में तेलंगाना इस रिपोर्ट में पहले इस्तान पर है इसे याद रखेगा, काम हो जाएगा पहले रास्ट प्रशिक्षन सम्मिलन का उधगाटन किसके द्वारा किया गया तो देखे फर्स्ट नेशनल ट्रेनिंग कॉन्फरेंस का हाली में उधगाटन भारत के पीएम नरेंद्र मोदी के द्वारा किया गया है हाली में देखे 11 जुन 2023 को नई दिल्ली के प्रगती मेदान में भारत के पीएम नरेंद्र मोदी ने देश के पहले नेशनल ट्रेनिंग कॉन्फरेंस का उधगाटन किया है अब इस कॉन्फरेंस का उधश क्या है तो देखे देश में जितने भी प्रशासनिक सेवा प्रशिक्षन संस्तान है उनके बीच में सयोग को बढ़ावा देना प्रशासनिक अधिकारियों के लिए प्रशिक्षन अवसरचना को मजबूत करना इस कॉन्फरेंस को अईजित क जाने का मुख्युत देश है तो देश के पहले नेशनल ट्रेनिंग कॉन्फरेंस का हाली में इनोग्रेशन भारत के पीम नरेंद्र मोदी के द्वारा नई दिल्ली के प्रगती मेदान में किया गया है तो देखे नाम थोड़ा सा टफ है मैं आपको मिंडोक फेस्टिवल ब मिंडोक एथिनिक फ्लावर फेस्टिवल का जशन शुरू हुआ जहां पर दिखिए लोग अपने परीजनों की कबर पर फूल चड़ाते हुए नजराते हैं तो ये जो फेस्टिवल है लद्दाक में ये अपने रिलेटिव्स की जो कबर है उस पर फूल चड़ाने से संबं इसे मिंडोक एथिनिक फ्लावर फेस्टिवल या फिर फूलों का त्योहार भी कहा जाता है नॉर्मली देखिए गुरुवार और शुक्रवार के दिन पहाडों से फूल तोड़कर लाते हैं ये लोग और अपने रिलेटिव्स की आत्मा की शान्ती के लिए उनकी कबरों प किस रज्ज में इस्तित है इंदरा सागर डेम के अगर हम बात करें तो ये मद्य प्रदेश के खंडवा में नर्बदा नदी पर इस्तित है अब सुर्खियों में क्यों हैं तो देखिए हाली में एनेज डीसी लिमिटेड ने मद्य प्रदेश के खंडवा में इंदरा सागर का जो जलाशे हैं MP के खंडवा जिले में वहां से पानी का इस्तेमाल किया जाएगा ये जो योजना है MP में देखिए पीक आवर में जो इलेक्टिसिटी की डिमान बढ़ती है उससे निपटने के लिए शुरू की गई है देखिए मद्य प्रदेश के इस 525 मेगावाट के पा ओके तो यहाँ पर देखिए हमने 12 जुन 2023 के सभी करेंट अफेर्स को एके करके डिसकस कर लिया अब आजाएए आज की फैक्टिशिट में हम पुरसकारों को अवर्ट्स को आगे बढ़ाते हैं जो की हमने कल की फैक्टिशिट में भी डिसकस किये थे तो पहला देखिए नि लाइप टाइम अचिमेंट अवर्ट से सम्मानित किया गया है इसके बाद दिखिए एन चंद्री शेखरन को फ्रांस के सर्वोच नागरिक सम्मान शेवेलेयर दी लौ लीजन दी ओनर से सम्मानित किया गया आगया जाए सलमान रुजदी को पेन शताब दी साहस पुरसकार प्रदान किया गया है हाली में भारत के पीएम नरेंद्र मोदी को पापवा नयुगिनी ने अपने देश के सर्वोच नागरिक सम्मान कमपेनियन अफ दे ओडर ओफ लोगोह से सम्मानित किया है बुल्गारिया के लेखक जॉर्जी गोस्पोडिनो और अनुवादक एंजल रोडेल के उपन्यास टाइम शेल्टर को अंतरास के बुकर पुरसकार दिया गया है विश्व प्रसिद कोकरणी लिखक दामोदर मावजो को देखिये 27 मई को गोवा में भारती ग्यानपिट पुरसकार से सम्मानित किया गया है ओके तो यहाँ पर देखिए कल भी हमने मई जून में जो अवर्ड दिये गए हैं उस सेक्शन को डिसकस किया था आज ही हमने उसका दूसरा पार्ट डिसकस किया है अब आज आए हम लास्ट डे के करंट अफ्यर को एक बार यहाँ पर जल्दी से रिवाइस कर लेते हैं पहला देखिए मिस वर्ड 2023 का एजन 2023 में भारत म युक्त किया गया है इसी ये इंटरनेशनल कोस्ट अफ लिविंग रेंकिंग 2023 के नुसार दुनिया का सबसे महंगा शहर न्यूयोक है जो की USA में इस्ति थे हाली में चर्चा में रहा किलावा जो अलमुखी किस देश में इस्ति थे तो किलावा जो अलमुखी अमेरिका में जिसमें देखिए हाली में विस्पोट हुआ है हाली में अगनी प्राइम मिसाइल का सफल परिक्षन डियाइडियो के द्वारा अब्दुल कलाम दीप से किया गया है युगांडा में भारती उच्चा युक्त उपेंदर सिंग रावत नियुक्त किये गए हैं हाली में भार इनर्जी सेंटर की स्तापना कहां की जाएगी तो बेमस्टेक इनर्जी सेंटर की स्तापना इंडिया में की जाने वाली है लास्ट देखिए भारत फ्रांस और सयुक्त अरब अमिरात के बीच पहला समुदरी साज़धारी अभ्यास का आईजन हाली में ओमान की खाड़ी मे किया गया है ओके तो यहाँ पर देखिए हमने लास्ट डे के सभी करेंट अफर्स को एक बार यहाँ पर रिवाइस कर लिया अब आपके लिए आज का कुश्चन ऑफ दडे है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है कुश्चन देखिए आई एसस एफ जूनियर व कौन सा देख है आई होप सेशन अच्छा लगाओगा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेर कर दीजिए चेनल को सब्सक्राइब कर लिजिए कल फिर मुलाकात करेंगे नेक्स टेडे के करन्ट अफेर में तब तक अपना खयाल रखिए जय हिन जय भारत